स्टार प्लस के यूट्यूब पेज़ पर आने के लिए आप सब का धन्यवाद अपने फेवर्ट शोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें स्टार प्लस के यूट्यूब पेज़ को और हिट दे बेल आइकन लेकिन वो सब ये क्यों करना चाता किंजिल पेन सबसे बड़ी बात ये है उंबांग और ठिप्ती देवर भावी नहीं असलियत में वो दोनों पती-पत्नी है मा का की उंबांग तुम्हारे हिम्मत कैसे हुई मेरे और धावल जी के बीच में मिसंडरस्टैनिंग पैदा करने की तुम्हें क्या लगा? तुम अपने घर्टिया मकसद में कामियाब हो जाओगे खिंजल जी यह आप क्या कह रही है I'm sure कि आपको कोई गलत फेमी हुई नहीं उमा मेरी गलत फेमी तो अब दूर हुई क्योंकि तुम्हारा असली चेहरा मेरे सामने आ चुका है अच्छा तुम्हे क्या मिला ऐसे बुद्दू लड़के से शादी करके खाबरदार अमंग अगर धवल जी के बारे में एक लफ्ज भी कहतो तुम्हे धक्य मारके बार भिक्वा दूंगी अले शादी मेरी राधा से हो गई लेकिन सचा आज भी मैं तुम्हे भुला नहीं पर है छोड़ो अमंग क्या कर रहे हैं छोड़ो अमंग छोड़ो मुझे अमंग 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 टरी हम मत करसे किंजल को आज लगाने नीट! उचे लगा तुम बतल के आए! एहम जी? एहम जी छोड़ दीजियो मंग को! एको! एहम, क्या कर रहे हो ये? महम आपको पता है किसने किंजल के साथ आज़? अपने कमरे में जाओ! लेकिन महम में- मैंने कहा ना, फॉरन! और तुम किंजल! मा! आप नहीं जानती कि ये सुमंगने मेरे साथ- मुझे कुछ नहीं सुनना! जाओ! मुझे लगता है उमंग, किंजल और एहम को जरूर कोई गलत फैमी हुई है! खेर जो हुआ सो हुआ तुम उसे भूल जा! तुम्हारी भाबी की शादी की तैयारी में लग जा! चालो गो, पीवा! एहम? एहम? मौम, आपको आज मुझे नहीं रोक राचिए था उसने किंजल के साथ पहले क्या के था? और आज? आज तो उसने हदी पार का डाली! भाई बिल्कुल ठीक के रहें! मैं सोच भी नहीं सकती जो जो उस उमंग ने आज मेरे साथ किया! आपको पता है मा? इस उमंग ने धवल जी और मेरे बीच इतनी गलत तैमिया पैदा करी कि धवल जी ने अब तक मुझे छोड़ दिया हूता! इसका तो पूरा प्लान था कि तुरी जिंदेगी बर्बाद कर दे! इसे हमें ऐसे नहीं छोड़ना चाहिए! हर्किस नहीं! वर्ना उस बिचारी राधा की जिंदेगी परबाद हो सकती है! अब वह एक बल भी यहां नहीं रूँ सकती है! मैं उसे नहीं छोड़ूँगा बसा! रूको एहम! तुम्हें क्या लगता है कि गुच्सा सिफ तुम्हे आ रहा है? सिर्फ तुम्हें गुच्सा आ रहा है किंजल? तुम दोनों को ही बुरा लगा है? मेरी बेटी किंजल के साथ उसने जो बतसलूकी की उसको देखकर क्या मैं खुश हूँ? नहीं! तक्रीफ है मुझे भी एक बाहरी आदमी ने मेरे परिवार के सदस्यों का जीनों मुश्किल कर दिया है सब कुछ जानते बूचते हुए भी मैं कुछ नहीं कर पा रही है पता है क्यूं उसकी वज़ा है राधा मात्र राधा की वज़ा से मेरे हाथ बंदे हुए है मा इसका मतलब उस दर से हम उसे कुछ नहीं करेंगे मा जे उस सराक्षस ने आपके घर में आप ही की बेटी की इस्दद पे हाथ डाले लेकिन आपने क्या किया उसे छोड़ दिया कुछ नहीं किया मा अपने भाई को रोक के बहुत गलत किया उमंग बहुत ही शातिर इंसान है उसे सजा मिलनी चाहिए और मिलेगी ही लेकिन सही वक्त पर ये सही वक्त नहीं है उमंग हम सब की सोच से कई गुना ज्यादा खतरनाक चाला और धुर्द इंसान है जीजू क्या आपको पता है इस उमंग का हमारे घर में रहने का मकसद सिर्फ और सिर्फ हमारी दौलत है ये सब पाने के उससे कल रात को खोशिष की उसने तो मेरे तिजोरी की नकली चाबी भी बना लिये लेकिन वो सब ये क्यों करना चाहता है किंजिल पेन सबसे बड़ी बात ये है उमंग और ठिप्ती देवर भावी नहीं असलियत में वो दोनों पती-पत्नी है क्या? वो दोनों बड़े ठाग इंसान है जो सिफ लोगों को मुर्ख बनाते हैं, पैसे लोटते हैं और भाग जाते हैं यही उनका पेशा है उमंग ने राधा को मोधी भवन में प्रवेश करने के लिए मोहरे की तरह स्तेमाल किया है और राधा, राधा यह सब कुछ नहीं जानती वो तो उमंग के प्याल में इतनी अंधी हो चुकी है कि उसे सच्चाई दिखती ही नहीं मैंने और गोपी वो ने कई बार उसे सच्चाई बताने की कोशिश की लेकिन उमंग इस कदर राधा को अपनी मुठ्धी में कर लिया है कि राधा को हमारी किसी बात पर यकीन नहीं हो रहा है यदि आज मैं तुम्हें रोबती नहीं और अगर तुमने उमंग को कुछ कर लिया तो उसके बदले में उमंग राधा को नुकसान पहुंचाता लेकिन माम मामला बहुत संखीन होता चाहता सोतो है ही और इसलिए उमंग की सच्चाई सबके सामने आनी चाहिए और वो भी तृप्ती की शादी से पहले मैंने ये भी पता लगाया है कि उमंग जिस घर में रह रहा है वो घर भी उसका नहीं है इसका यही मतलब है उमंग बहुती खतरनाक इंसान है उसे मैं अपने घर से पहार करके ही रहूंगी आपके मनो रंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को